स्प्रिंग फिल्ड कॉलिज में खेले जा रहे आटवे पंकर छेटली मेमोरियल ओपन इन्विटेशन प्राइज मनी वैंडमिंटन टुनामेंट के अंतीन दिनों के मेच खेले जा रहे हैं जिसमें सबे खिलाडियों ने अपनी बहतरीन खेल प्रतिवा का प्रद्रशन करते हुए दर्शकों का मन महो लिया बालक उन्नेश सिकम में इस्मित सिंग वार राहूल उपाध्याई ने फाइनल में जगा वनाई वालिका वर्ग में देवांसी चोधरी ने फाइनल में दिवेश किया पुरुस एकल में हिवांसू रेयांस वा मोहित पांडे ने जीत दर्श की वा फाइनल सान 6 वजे से खेले जाएंगे कॉलिश प्रवंदन श्री विपिन जैठली ने खिलाडियों का उच्चा वर्धन किया श्री मती नीरु सरयन कॉलिश सोसाइट प्रेसिडेंट ने भी खिलाडियों का उच्चा वर्धन किया श्री मती स्वाती सर्मावग, श्री गुपेंद्र सिंग, श्री दर्मेंद्र कोशिक, निदीन चत्रुवेदी, श्री मंजित सिंग, दिब्या त्यागी, आधी पस्तित रहे करते संस्कुर। आज फाइनल डे है, आज सभी क्याटेगरीज के फाइनल माचे इवनिंग में खेले जाएंगे और इस पार सभी प्लेयर्स ने बहुत टफ कॉंपेटिशन दिया है बादमिंटन का बढ़ते हुए क्रेस का असर, आज कल के जितने यहां पे प्लेयर्स हैं उनकी गेम पे दिखाई दे रहा है कि वो टेक्निकली और कितने स्किल के साथ अपने आपको इस गेम में प्रेजेंट करें मैं बच्चों कैसा परफोर्मेंस आती इन से बहुत अच्छा, बहुत शांदार परफोर्मेंस रहा है जैसा कि आप से कहा कि अब बाडमिंटन एक नेशनल लेवल पे भी आइडेंटिटी बना चुका है तो जितने प्लेयर्स हैं अब इस गेम को जैसा रिस्पॉंस मिल रहा है इंडिया में और इंटरनेशनली हमारे प्लेयर्स भी जाकर के जो बना रहे हैं तो अब यह हमारे प्लेयर्स हो सकता है आने वाले समय में इनमेंसे कुछ आगे जाकर के नाम देशका कर सके हैं